हेलो दोस्तों, तो 2023 के एंड आते आते हुए लोगों को लगा कि डंकी वर्सेस सालार सबसे बड़ी क्लैश होने वाली है, लेकिन दोनों ही मूवीज ने ऑडियंस का पप्पू बनाया। लेकिन वो तो सिर्फ ट्रेलर था। 2024 में तो ऐसा चार बार क्लैश होने वाला है जो कि हम ऑडियंस को थिएटर में जाने पर मजबूर कर देगा। तो पहले नंबर पर क्लैश होगा हमारे ही बॉलीवुड से bade miyan chote miyan वर्सेस मैदान की 10 अप्रैल को, जिनमें से दोनों ही मूवीज से सही बिजनेस की उम्मीद है, क्योंकि bade miyan chote miyan करीब 250 करोड़ के बजट में बनी मूवी है, जिसे कि अली अब्बास जफर डायरेक्ट कर रहे हैं, जिन्होंने सलमान की सुल्तान और टाइगर जिंदा है जैसी सुपरहिट डायरेक्ट की थी। bade miyan chote miyan ऑफ कोर्स एक मल्टीकास्ट मूवी है जो कि टीजर से देखने भर से तो हमें प्रोमोसिंग लग रही है। उधर मैदान को देखें तो ये number one biographical drama movie है, जिसमें अजय देवगन फुटबॉल कोच अब्दुल रहीम का रोल प्ले करते दिखेंगे। इस मूवी को डायरेक्ट कर रहे हैं अमित शर्मा, जिन्होंने बधाई हो जैसी कन्विक्टेड मूवी बनाई थी, और साथ ही इसका music A R Rahman compose कर रहे हैं, जो कि इंडिया के बेस्ट म्यूजिक डायरेक्टर है ही। दूसरे नंबर पर क्लैश होगा इंडियन 2 और kanguva का 11 अप्रैल को, जिसमें कि उन्नीस सौ छियानवे में आए इंडियन मूवी के सीक्वल में कमल हसन सर विक्रम मूवी के बाद फिर से हमें दिखने वाले हैं। इंडियन 2 एक विजिलेंटी एक्शन मूवी है, जिसमें कि विजिलेंटी का मतलब होता है कोई आदमी लॉ और कानून को अपने हाथ में ले लेता है और सिस्टम को चेंज करने की कोशिश करता है। ये सब इस इंडियन 2 मूवी में भी होने वाला है, जो कि हमें मूवी के टीजर से भी समझ आ रहा है। उधर 300 करोड़ में बनी kanguva को डायरेक्ट किया है शिवा ने, जो बेसिकली एक तमिल फैंटेसी एक्शन फिल्म होने वाली है, जिसमें लीड एक्टर है सूर्या, जो मूवी में छह अलग अलग रोल करते हुए हमें नजर आने वाले हैं। और इसी मूवी से लॉर्ड बॉबी देओल और दिशा पटानी भी kanguva मूवी से तमिल इंडस्ट्री में डेब्यू करने वाले हैं। तीसरे नंबर पर क्लैश है फिर से अक्षय की सरफिरा वर्सेस जॉन की वेदा का। अक्षय की ये दूसरी मूवी है जो वो लेके आने वाले हैं, जो कि रीमेक है सूरराई पोट्रा का, जिसे कि ज्यादातर लोग अमेजन प्राइम पर देख चुके हैं। सरफिरा मूवी को लेकर कोई खास वाइब तो नहीं आ रही है, लेकिन इस मूवी को भी सूरराई पोट्रा की डायरेक्टर सुधा कोंगरा ने डायरेक्ट किया है, जिनको कि इसी मूवी के लिए नेशनल अवार्ड भी मिला था। अब अक्षय ने पास्ट में एलिफ बेल बॉटम जैसी मूवी ही की है, तो यहाँ थोड़ी बहुत उम्मीद मूवी से है ही। दूसरी तरफ जॉन की वेदा है, जो कि रीमेक है अजित कुमार की वेदालम का, जिसमें जॉन एक्शन करते नजर आएंगे। अब जॉन तो एक्शन में जचते तो है, लेकिन ये फिल्म कितनी चलेगी ये अभी पता नहीं। और सबसे लास्ट में है 2024 का सबसे बड़ा क्लैश, जिसे कि सिनेमा लवर बिल्कुल भी मिस नहीं करना चाहेंगे, जो है सिंघम 3 वर्सेस पुष्पा 2 का, जो कि होगा 15 अगस्त को। इस क्लैश में एक तरफ होगी रोहित शेट्टी की मल्टीस्टार कास्ट और दूसरी तरफ होंगे वन एंड ओनली अपने अल्लू अर्जुन। सिंघम अगेन की बात करें तो रोहित शेट्टी ने आधे बॉलीवुड को इस मूवी में घुसा दिया है, जिसमें कि अजय देवगन, रणवीर सिंह से लेकर टाइगर श्रॉफ और अर्जुन कपूर तक मूवी में है, और साथ में अक्षय का कैमियो भी। सिंघम अगेन में अर्जुन कपूर का लुक देख के तो लोग एक्साइटेड हो गए हैं कि शायद इस फिल्म से अर्जुन कपूर का कमबैक हो जाए। आपको क्या लगता है, आप मुझे कमेंट बॉक्स में आकर बताएं। इधर पुष्पा 2 में हमारे पुष्पा भाव रूल यानी राज करने वाले हैं, और पिछली बार की समांथा प्रभु के आइटम सॉन्ग था, वही इस बार ये काम दिशा पटानी करने वाली है।
और बोनस पॉइंट ये है कि पुष्पा 2 के एंड में हमें पुष्पा 3 का हिंट भी मूवी में मिलने वाला है। तो अब आपकी बारी है कि कमेंट बॉक्स में आकर बताने कि आप कौन से क्लैश को देखने में इंटरेस्टेड है। तो इस वीडियो में इतना ही। ऐसे ही शॉर्ट्स बॉलीवुड और हॉलीवुड अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। आप देख रहे हैं cinema and popcorn. Till then bye.